हम लोग बात कर रहे थे भौतिक भूगोल के बारे में और आपने देखा होगा कि इसमें हम लोगों ने लास्ट क्लास में पढ़ा था अंतर्जात और बहिर्जात बल के बारे में, और इस पर हम लोगों ने विस्तार से चर्चा की हुई थी। और ये सभी क्लासें आपकी UPSC यानी कि सिविल सर्विस और स्टेट PCS प्रीलिम्स को ध्यान में रखते हुए कवर की जा रही हैं। आप में से बहुत सारे लोगों के ये भी सवाल रहते हैं, क्या ये क्लासें और भी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण हो सकती हैं? तो देखिए, आप लोग अपने जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखिए और उसका सिलेबस देखिए। अगर आपकी परीक्षाओं में इनसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो बेझिझक ये क्लासें आप लोगों के लिए भी महत्वपूर्ण हो सकती हैं। और इसके लिए एक सेपरेट प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। तो जो प्रीलिम्स का आपका सिलेबस है ना, वो सभी आप लोगों को यहाँ मिल जाएंगी क्लासें उसकी, चाहे इतिहास की हो, फिर चाहे भूगोल में आपका भारत का भूगोल हो या भौतिक भूगोल हो, संविधान हो, अर्थव्यवस्था हो, विज्ञान हो, तो वहाँ जाकर आप लोग देख सकते हैं। आज हमें बात करनी है वलन के बारे में, फोल्ड के बारे में। आप लोग देखिए, कागज़ की सीट लीजिए, उस पर आप लोग बल लगाइए दोनों तरफ से, आप देखते होंगे कि फोल्ड पड़ जाते हैं और इसी को हिंदी में आप लोग वलन कह देते हैं। और आप लोग कह देते हैं ना कि फोल्ड पड़ गया है इसमें, कोई उस पर आप देखिए बल तो लगा होगा ना, संपीड़न तो पड़ा होगा ना, तब तो वो फोल्ड पड़ा होगा। पृथ्वी के अंतर्जात बल द्वारा, यानी कि कहने का मतलब है पृथ्वी के अंदर से जो बल उत्पन्न होते हैं उनके द्वारा क्षैतिज संचलन के कारण जब भूपटलीय चट्टानों में संपीड़न स्थिति उत्पन्न होती है तो चट्टानों में लहरनुमा मोड़ पड़ जाती है। इस तरह से आप देखिए, और जिन्हें आप लोग वलन के नाम से पुकारते हैं, फोल्ड के नाम से जानते हैं। वलन में एक भाग ऊपर उठ जाता है और दूसरा भाग नीचे धंस जाता है। वलन के जो ऊपर भाग उठ जाता है उसे आप लोग अवनति कहते हैं। क्या कहते हैं? अवनति कहते हैं इस भाग को। और जो नीचे धंस जाता है उसे अभिनति कहते हैं। और प्रत्येक वलन के दोनों ओर के भागों को आप लोग वलन की भुजाएं कहते हैं। क्या कहते हैं? भुजाएं कहते हैं। और अपनति में भुजाओं, भुजाएं एक दूसरे की विपरीत दिशा में झुकी होती हैं और अभिनति में भुजा की झुकाएं एक दूसरे के सम्मुख आप लोगों को देखने को मिलेंगी। देखिए अभिनति में दिख रही हैं आप लोगों को, और आप देखिए अपनति में यहाँ ऊपर देखिए आप लोग, ठीक है।
और वलन की दो भुजाओं के बीच अपनति के उच्च भाग अथवा अभिनति के निम्न भाग से गुजरने वाली काल्पनिक रेखाओं को वलन का अक्ष कहते हैं। क्या कह देते हैं? अक्ष कह देते हैं। अपनति में से गुजरने वाले वलन की अक्ष को अपनति अक्ष और अभिनति में से गुजरने वाली अक्ष को अभिनति अक्ष कह देते हैं। और अक्षीय तल का वह कल्पित तल जो वलन के मध्य में स्थित होता है वह बलीय अक्ष में से गुजरता है। और यहाँ आप लोग देख लीजिए कुछ, ठीक है, नति और नति लंब, ये नति हो गया और ये नति लंब आप लोग देख रहे होंगे। और यहाँ आप देखिए कुछ, ये आप देखिए अक्षीय तल हो गया, ये अपनति अक्ष हो गया और ये अवनति अक्ष हो गया, देखिए, ठीक है। ये ऊपर भाग उठा हुआ भाग अपनति हो गया, नीचे धसा हुआ भाग अभिनति हो गया। यहाँ भी कुछ पॉइंट है, इन्हें भी आप लोग देख सकते हैं। इस चित्र को भी देख लीजिए, अपनति ऊपर उठे हुए भाग को, ये अभिनति, अपनति अभिनति, अपनति अभिनति, ये भुजाएं हो गई देखिए, ठीक है। प्राय चट्टानों में क्षैतिज तल के साथ कोण बनाती हुई झुकी होती है और झुकी हुई चट्टानों के इस झुकाव को नति कहते हैं, डिप कहते हैं। और स्पष्ट है कि नति चट्टानों की परत और क्षैतिज तल के कड़ को प्रदर्शित करती हैं। उदाहरण के लिए यदि कोई चट्टान क्षैतिज तल पर 30 डिग्री की कोण बनाती है और ढाल की दिशा उत्तर में है तो उस स्तर की नति दक्षिण डिग्री द, नति दक्षिण डिग्री 30 डिग्री दक्षिण होगी। क्या होगी? 30 डिग्री दक्षिण होगी। एक बात और आपको बता दूं, अगर आपको और विस्तार से इनको पढ़ना है तो आप लोग NCERT जरूर पढ़िए। और अगर आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं तब तो मुझे लगता है कि NCERT आप लोगों को पढ़ना चाहिए। क्या करना चाहिए? पढ़ना चाहिए और एक से दो बार पढ़ना चाहिए। आप लोग ये भी कहते रहते हैं कि हम लोगों ने तो बचपन में पढ़ पढ़ी ही है, तो देखिए तब का छोड़िए, अभी आप लोग एक से दो बार वो जरूर पढ़ लीजिएगा, छः से बारह तक। रात्रि के समय बर्फ आप लोग देखते होंगे और पानी के जमने से बर्फ बनना और आयतन बढ़ाने से चट्टानों का टूटना, ये भी कारण है। नति के साथ समकोण बनाने वाली रेखा को उस झुकी हुई चट्टान पर नति लंब कहते हैं और स्पष्ट है कि यह सदा ही नति के साथ 90 डिग्री का कोण बनाती है। कितना? 90 डिग्री का। अब बात आती है कि बलनों के यानी कि फोल्ड्स होते कितने प्रकार के हैं, कितने टाइप के होते हैं। तो संपीड़न की तीव्रता और शैली की संरचना के अनुसार भूपटल पर कई प्रकार के वलन पाए जाते हैं। यहाँ संपीड़न की बार बार बात हो रही है, तो संपीड़न का मतलब होता है दबाव या दबाना, और एक ऐसा बल होता है जो दबाव उत्पन्न करता है। जब किसी छड़ हो या गेंद पर बाहरी बल के कारण दबाव उत्पन्न करते हैं ना हम लोग, उस बल को हम लोग संपीड़न बल कह देते हैं। और इस बल के कारण छड़ की लंबाई गेंद के आकार में कमी होती है, मुड़ जाता है, ठीक है।
और प्रमुख प्रकार की वलन इस तरह से हैं, एक आप देख लीजिए, दूसरा, तीसरा और चौथा, पांचवा। पहला वलन आप लोग देखें अगर तो इसे सममित वलन कहते हैं। क्या कहते हैं? सममित वलन के नाम से आप लोग जानते हैं। और इस प्रकार के वलन की दोनों भुजाओं का झुकाव समान होता है। कैसा होता है? समान होता है। इसमें आप देखेंगे कि दोनों भुजाओं का झुकाव समान होता है, ठीक है, अक्ष रेखा इसकी लंबवत होती है। दूसरा आप देखेंगे इसमें असममित वलन होता है और इस प्रकार का वलन, इस प्रकार के वलन की एक भुजा दूसरी भुजा की अपेक्षा कम या अधिक झुकी होती है। यहाँ दिख भी रही होगी आपको, देख लीजिए, ठीक है, इसे आप लोग असममित वलन कह देते हैं। तीसरा आप देखेंगे कौन सा है? एकनत वलन। और इस प्रकार के वलन में एक भुजा धरातल से समकोण बनाती है, परंतु दूसरी भुजा साधारण रूप से झुकी हुई होती है। ये देख लीजिए आप लोग, इसे भी, इसे भी देख लीजिए, ठीक है। और सम, फिर चौथा होता है सम, समनत वलन। और जब संपीड़न के कारण दोनों दिशाओं में समान दबाव पड़ता है तो वलन की दोनों भुजाएँ एक ही दिशा में झुक जाती हैं। देखिए इसे, किसकी बात हो रही है, ठीक है। और दोनों दिशाओं में समान दबाव पड़ता है तो वलन की दोनों भुजाएँ एक ही दिशा में झुक जाती हैं और एक दूसरे के समानांतर हो जाती हैं। और सेलों के इस ऐसे वलन को हम लोग समनत वलन के नाम से जानते हैं। और फिर तीसरा आप दे, पांचवा कौन सा है? परिवलन अथवा श्यान बल वलन। जब क्षैतिज संचलन अत्यधिक तीव्र है तो अत्यधिक संपीड़न के कारण इतना अधिक बल होता है कि वलन की दोनों भुजाएँ परस्पर होती हुई क्षैतिज दिशा में होती हैं। यहाँ पांचवा आप लोग देख सकते हैं, देख लीजिए, ये पांचवा हो गया, यानी कि पांचवा है आपका परिवलन अथवा श्यान वलन। छठवां पिति वलन। जब आप देखेंगे कि अत्यधिक संपीड़न से संपीड़न से वलन की एक भुजा दूसरी भुजा उलट जाती है तो उसे पिति वलन हम लोग कहते थे। पिति वलन अथवा पिति वलन तथा परिवलन में केवल इतना अंतर होता है कि पिति वलन की भुजाएँ परिवलन की भांति छेद नहीं होती हैं। सातवां है अवनमन बल वलन। जब किसी अक्ष जब किसी का अक्ष क्षैतिज तल के समानांतर ना होकर उसके साथ कोई कोण बनाए तो उस वलन को हम लोग अवमन वलन कह देते हैं, अवनमन बल भी कह देते हैं, वलन भी इसे, ठीक है। पंखा वलन, फैन वलन। और जब एक बेहद वलन की बेहद अपनति तथा अभिनति में कई छोटी-छोटी अपनी अपनतियां अथवा अभिनतियां मिलती हैं तो पंखे की आकृति का वलन होता बनता है और जिसे पंखा वलन कह देते हैं। और एक बेहद अभिनति में कई लघु अभिनतियां तथा अपनतियां होती हैं, ऐसी अभिनति को हम लोग सम संभिनति कह देते हैं। और इसी प्रकार से एक अपनति में कई अभिनतियों तथा अपनतियां होती हैं और जिसे सम संपन्नति कहते थे। यहाँ कुछ आप देख रहे होंगे, ये आप देख लीजिए संपन्नति और संभिनति, ठीक है, इस तरह से इन्हें देख भी सकते हैं। यहाँ भी कुछ चित्र आप लोगों को दिखाई दे रहे हैं। और आप देखेंगे नौवा है खुला वलन। यदि किसी वलन की भुजाओं के बीच का कोण 90 से अधिक और 180 डिग्री से कम होता है तो उसे खुला वलन कह देते हैं। बंद वलन, यदि किसी वलन की भुजाओं के बीच न्यून कोण बनता है तो उसे बंद वलन कह देते हैं। इसका निर्माण अत्यधिक संपीड़न से होता है। एक है आप देखें ग्रीवा खंड परिवलन। ये परिवलन मोड में एक भुजा दूसरी भुजा पर क्षैतिज दिशा में पड़ी होती है और जब अंतर्जात बल अधिक सक्रिय हो जाता है तो संपीड़न अधिक होने लगता है और परिवलन मोड़ा मोड़ा ये मोड़ा की उल्टी हुई भुजा बहुत अधिक मुड़ जाती है और वलन अपने कक्ष पर टूट जाता है और मोड़ का एक भाग खिसक कर दूसरे के ऊपर चढ़ जाता है। इस दिशा में निचली परतें ऊपर आ जाती हैं और उनका क्रम उलट जाता है। यदि खिंचाव जारी रहे तो ऊपर वाली भुजा टूटने के बाद अपने स्थान से कई किलोमीटर दूर चली जाती है और टूटकर दूर होने वाली भुजा के नीचे अन्य प्रकार की सेलें होती हैं जिनका भुजा की सेलों से संबंध नहीं होता है। और इस प्रकार किसी परिवलन या शयन वलन की टूटी हुई भुजा जब अपने स्थान से हटकर दूसरे स्थान पर चली जाती है तो ग्रीवाखंड अथवा नापे का निर्माण होता है। यहाँ देख लीजिए, अधिक कोण, अधिक कोण खुला वलन हो गया, ये बंद वलन हो गया, न्यून कोण, न्यून कोण। अगर अधिक कोण है तो आप देखेंगे खुला वलन और कम है तो बंद वलन। उल्टी भुजा, उल्टी भुजा वाला परिचालन मोड़, मोड़ जनक बल की दिशा में ये आड़, ठीक है। ये अक्ष, अक्ष ऊपर वाली भुजा निचली भुजा से अलग हो जाती है, इसे ग्रीवा खंड का निर्माण होता है। और इस तरह से आप लोग देखें कि आपका वलन खत्म होता है, वलन के बारे में जानकारी पूरी होती है। इससे क्वेश्चंस पूछे जाएं या ना पूछे जाएं, भौतिक भूगोल के लिए समझने के लिए एक आप कहिए कि सामान्य चर्चा इसकी जरूरी रहती है।
तो वलन की बात हो गई, अगली क्लास में हम लोग भ्रंश, भ्रंश के बारे में बात करेंगे, उस पर भी विस्तार से चर्चा करेंगे। और अगर आप लोगों को विस्तार से पढ़ना है तो फिर से कह रहा हूँ, NCERT जरूर पढ़िएगा, उनके बिना कुछ नहीं उखड़ने वाला है। तो समय रहते ही पढ़ लीजिए जब पढ़ना है तो, ठीक है। कोई सवाल हो, आपका सुझाव हो तो ज़रूर आप लोग नीचे दीजिएगा, उन पर भी हम लोग बात करते रहेंगे।